OnePlus 9R का एक लेटेस्ट oxygen OS port आ चुका है हमारे Mi 11X, Poco F3 और K40 device के लिए, जिसे फिलहाल मैं कुछ टाइम से यूज कर रहा हूँ। और यहाँ पे इससे रिलेटेड आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि इसके अंदर क्या कुछ बग देखने को मिलता है, कितना स्मूथनेस और परफॉर्मेंस कैसा है, साथ साथ इसे इंस्टॉल कैसे करना है। तो अगर आप नए हो मेरे चैनल पे और वीडियो पसंद आता है ना, तो यार प्लीज़ लाइक कर लेना और सब्सक्राइब जरूर करना ताकि इसी तरह का रेगुलर अपडेट आपको टाइम पे मिल सके। तो चलिए आज के वीडियो को हम शुरू करते हैं। अगर हम अपने अबाउट फ़ोन की बात करें तो डिवाइस नेम आपको OnePlus 9R देखने को मिलता है क्योंकि ये उसी का पोर्ट वर्जन है। और यहाँ पे आपको एंड्रॉयड 11 देखने को मिलेगा, ना कि एंड्रॉयड 12। साथ साथ यहाँ पे 11 मंथ का सिक्योरिटी पैच दिया गया है, 1 जेन का गूगल प्ले सिस्टम अपडेट है और प्रीफ का कर्नल है। अगर हम इसके बिल्ड नंबर की बात करें तो वो आपको मिलता है 11.2.6.6, जो कि सही है और काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे काम कर रहा है। और रोम के स्मूथनेस मुझे काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे परफेक्ट लगी है। और रही बात इसके कस्टमाइजेशन, तो भाई हर oxygen os का कस्टमाइजेशन सिमिलर ही होता है, फिर भी एक नज़र डाल लेते हैं। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है मल्टी बूस्ट वगैरह, यहाँ पे आपका क्विक लॉन्च का ऑप्शन है, साथ साथ पैरेलल ऐप्स जो कि काम कर रहा है, ऐप्स लॉक जो कि आपका काम कर रहा है। और इसकी हेल्प से मैंने अभी इसके फाइल मैनेजर को है जो यहाँ पे लॉक कर रखा है, जो कि प्रॉपर काम करता है, चाहे आपका फिंगरप्रिंट हो या फिर नॉर्मल तरीके से हो। बाकी यहाँ पे गूगल का जो आइकन है वो थोड़ा साइड में रहता है, तो इसे आप इग्नोर करो। डिजिटल वेलबींग वर्किंग है। बैटरी मुझे यहाँ पे वीक लगा है, मुझे लगा है कि बैटरी और स्ट्रॉन्ग होना चाहिए था। तो जब भी आप हैवी यूजेज करोगे या नॉर्मल, तो आपको बैटरी ड्रॉप यहाँ पे मिलने वाला है, चाहे वो गेमिंग हो या फिर बाकी अदर चीज़ें हो। यहाँ पे आप देख सकते हो 3 आवर्स हो रहा है और 2 आवर्स का स्क्रीन ऑन टाइमिंग है और बैटरी 50 के आसपास का था, जो कि अभी यहाँ पे 20 के आसपास आ चुका है। बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है फिंगरप्रिंट का फुल्ली सपोर्ट, कोई दिक्कत नहीं आने वाला। लेकिन जो फेस अनलॉक है ना, ये आपको काम नहीं करेगा, तो फेस अनलॉक का फिलहाल अभी बग देखने को मिलता है। अगर हम लेफ्ट टू चेक की बात करें तो हमारा जो लेफ्ट टू चेक है ना, ये प्रॉपर काम करता है और काफ़ी क्विक रिस्पॉन्सिव है, तो इसमें दिक्कत नहीं आएगा। बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है बटन एंड जेस्चर्स वगैरह जो कि आप यूज कर सकते हो, और यहाँ पे आपको अलर्ट स्लाइडर भी मिलता है। लेकिन ये भाई हार्डवेयर में इंटीग्रेट रहता है, तो इसके लिए आपको प्ले स्टोर से कोई भी ए पी के डाउनलोड करना है ताकि आप अपने फ़ोन को साइलेंट, डी एन डी या रिंगटोन पे सेट कर सको। पावर बटन पे आप असिस्टेंट या है जो पावर मेनू ही सेट रख सकते हो। यहाँ पे अगर हम बात करें इसके वाइब्रेट की, तो यहाँ पे आपका जो डॉल्बी है ना, ये फिलहाल काम नहीं करता है, तो बाय डिफ़ॉल्ट वाला बग है, तो आपको नॉर्मल ही आउटपुट देखने को मिलेगा। साउंड से रिलेटेड कोई भी कस्टमाइजेशन या इफेक्ट नहीं अवेलेबल है। बाकी यहाँ पे रिंगटोन वगैरह आपका परफेक्ट वर्किंग है, लेकिन जब भी आप इस रोम को फ्लैश करो ना, अपने जो कॉलिंग का डायलर है वन प्लस का, इसे as a default phone call के रूप में सेट कर लेना, अदरवाइज इनकमिंग कॉल शो नहीं होगा या आउटगोइंग कॉल भी आपको नज़र नहीं आएगा। और ऐसे में घर से पेरेंट्स का कॉल आ गया ना तो भाई दे चप्पल दे चप्पल बैंड बज जाएगी आपकी, तो ये ज़रा ध्यान में रखना, ओके। बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है कस्टमाइजेशन, जहाँ पे कैनवास वगैरह दिया गया है जो कि आप यहाँ पे यूज कर सकते हो, या फिर आप यहाँ पे वॉलपेपर चेंज कर सकते हो डिफरेंट, जो कि मैं अभी वन प्लस टेन प्रो का वॉलपेपर यूज कर रहा हूँ और इसे यूज करने के बारे में मैंने वीडियो दे दिया था, तो ये बाय डिफ़ॉल्ट नहीं मिलता, आप अलग से डाल सकते हो। यहाँ पे कई सारे ए ओ टी से रिलेटेड क्लॉक आपको मिलते हैं जो कि आपके वर्किंग है, और भाई ऑन स्क्रीन फिंगरप्रिंट नहीं है तो काम नहीं आने वाला। एज लाइट जो भी चाहिए यूज कर सकते हो। बाकी यहाँ पे कलर कई सारे ऑप्शन मिलते हैं, कई सारे आइकन के डिजाइन दिए गए हैं, but icon pack only on आपको दो देखने को मिलता है, और यहाँ पे दो फॉन्ट आपको दिखाई देते हैं जो कि आप यूज कर सकते हो। डिस्प्ले के अंदर अडप्टिव ब्राइटनेस परफेक्ट वर्किंग है। बाकी यहाँ पे आपको एडवांस के अंदर देखने को मिलता है ये सारे ऑप्शन जो कि आपके वर्किंग रहते हैं, बट यहाँ पे जो आपका नॉच हाइड है ना, ये काम नहीं कर रहा है मेरे डिवाइस के अंदर, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, तो ये आपको बग देखने को मिलता है। आप 120 या 60 यूज कर सकते हो, डिस्प्ले के कलर में भी बदलाव ला सकते हो जो कि काम करता है, कोई दिक्कत नहीं आएगा। रीडिंग मोड भी आपका वर्किंग है और डार्क मोड भी आपको वर्किंग देखने को मिलता है, तो इससे रिलेटेड भी आपको प्रॉब्लम नहीं आने वाला। उसके बाद अगर हम बैक की ओर आते हैं जो कि है हमारा स्टेटस बार, तो इनके भी सारे ऑप्शन आपको वर्किंग देखने को मिलते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। एम्बिएंट के अंदर लेफ्ट टू चेक तो वर्किंग है, बट अगर ऑलवेज ऑन की बात करें ना तो ये भी आपको फुल्ली वर्किंग देखने को मिलता है, इससे रिलेटेड आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाला, तो इसके लिए भी आप मज़े कर सकते हो। रही बात बाकी अदर चीज़ों की, तो यहाँ पे जो इसका वन प्लस का कैमरा दिया गया ना, ये प्रॉपर काम नहीं करता है, तो आपके लिए वर्किंग हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, क्योंकि कुछ कुछ यूजर्स का ठीक से काम कर रहा है सिवाय पोर्ट्रेट का। तो अगर आपको जी कैम यूज करना है तो कर सकते हो, क्योंकि जी कैम प्रॉपर काम करता है, चाहे वो पोर्ट्रेट हो या कैमरा हो या वीडियो हो या फिर बाकी अदर चीज़ें हो, तो जी कैम का फुल बेनिफिट आप यहाँ पे है जो ले सकते हो। यहाँ पे वन प्लस का डायलर दिया गया है, तो आपको कॉल रिकॉर्डिंग का भी फैसिलिटी देखने को मिल जाता है जो कि प्रॉपर काम करता है, और यहाँ पे मैंने कॉल रिकॉर्डिंग भी किया है, तो इससे रिलेटेड आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। गेम स्पेस भी आपका परफेक्ट वर्किंग है, कोई दिक्कत नहीं आएगा, मज़े से आप यूज कर सकते हो, नो इशूज। कंट्रोल सेंटर में कई सारे आपको ऑप्शन देखने को मिलते हैं जो कि आप यूज कर पाओगे। और इसके बाकी जो चीज़ों की बात करें ना, तो पैरेलल ऐप्स आपका वर्किंग है, ऐप्स लॉक भी आपको वर्किंग देखने को मिलता है। और रही बात इसके परफॉर्मेंस का डिटेल, तो चलिए उसके ऊपर नज़र डालते हैं। तो बाय डिफ़ॉल्ट आपको इतने ही एप्लीकेशन देखने को मिलते हैं, इससे ज़्यादा नज़र नहीं आने वाले। और ये है हमारा सिंगल और मल्टी कोर का रिजल्ट जो कि काफ़ी अच्छा लगा है, काफ़ी सही है। और यहाँ पे आपका जो डिवाइस है ना, ये सर्टिफाइड नहीं मिलता, तो एक आपको प्रॉब्लम देखने को मिलेगा, तो बैंकिंग ऐप के यूज करने में दिक्कत आने वाली है। बाकी आपको एल वन का सपोर्ट भी मिल जाता है, तो इससे रिलेटेड भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। और यहाँ पे आपका जो पिक्सल का स्टोरेज मिलता है, यानी आप अनलिमिटेड फोटोज वगैरह अपलोड कर सकते हो फोटो एप्लीकेशन की हेल्प से, तो इससे रिलेटेड आपको दिक्कत नहीं होगा। फुल बेनिफिट आप यहाँ पे है जो ले पाओगे पिक्सल के अनलिमिटेड स्टोरेज का, तो ये आपको एक एडवांटेज देखने को मिल जाएगा।
अनटूटू का रिजल्ट भी काफ़ी बेहतरीन है, जिसमें बैटरी ड्रॉप नॉर्मल दिखाई देता है और हीटिंग MIUI जैसा ही है, लेकिन भाई बैटरी ड्रॉप थोड़ा ज़्यादा मुझे नोटिस हुआ है। और ये है सी पी यू टोटल जो कि 90 के आसपास गया है, जो कि नॉर्मल MIUI के कंपैरिजन में काफ़ी अच्छा है, बट सही कहूँगा मैं कोई खास दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे गेमिंग आप अच्छे से कर सकते हो, गेमिंग में मुझे कोई दिक्कत नहीं लगा। लेकिन एक चीज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा गेमिंग के बारे में, तो अगर आप B G M I game play करते हो जो कि आपका मैक्स एक्सट्रीम और यहाँ पे एच डी आर या एच डी होगा, तो जो टच रिस्पॉन्स है ना वो थोड़ा हार्ड आपको फील होने वाला है। ये मैंने पर्सनली नोटिस किया है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, लेकिन आप प्ले करोगे तो बता देना। लेकिन अगर आप बैलेंस या स्मूथ पे रख के गेमिंग करते हो ना, तो आपको जो टच रिस्पॉन्स है वो काफ़ी स्मूथ रहता है और काफ़ी मज़ा आएगा गेमिंग के टाइम पे, कोई दिक्कत नहीं आएगा। लेकिन जैसा कि OxygenOS या OnePlus के डिवाइस में हमें 90 एफ पी एस देखने को मिलता है, वो चीज़ें यहाँ पे मुझे देखने को नहीं मिली। अगर होता तो ज़्यादा बेटर होता। और एक चीज़ आप यहाँ पे नोटिस कर रहे हो कि जब भी मैं कोई एप्लीकेशन को ओपन या क्लोज करता हूँ तो यहाँ पे जो जियो सावन है उसका प्रीव्यू देखने को मिलता है। तो ये एक बग मुझे देखने को मिला है जब से मैंने जियो सावन को यहाँ पे डाला है, यूज किया है उसके बाद से। बट अभी फ़िलहाल मैंने जियो सावन को अनइंस्टॉल भी कर दिया है, फिर भी मुझे ये प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है और ये फिक्स नहीं हुआ है। तो ये मुझे एक थोड़ा सा प्रॉब्लम दिखाई दिया है, गिल्ट दिखाई दिया है, जो कि फिक्स होना चाहिए। जैसा कि आप देख पाओगे इसे मैंने अनइंस्टॉल कर दिया है ताकि वो प्रॉब्लम ठीक हो सके, बट फिर भी स्टिल मुझे देखने को मिल रहा है। जब भी मैं यहाँ पर रिसेंट पे लेके जाता हूँ ये प्रॉब्लम देखने को मिलता है। तो ऐसा कोई भी एप्लीकेशन का आपको इशू दिखाई देता है तो आपको अपने डिवाइस को एक बार रीस्टार्ट करना है। यहाँ पे मैंने रीस्टार्ट कर लिया है। अब कुछ एप्लीकेशन को ट्राई करते हैं ओपन एंड क्लोज करके, तो आप देखो जो प्रॉब्लम दिखाई दे रहा था वो प्रॉब्लम अब देखने को नहीं मिल रहा है। आसानी से है जो ओपन एंड क्लोज हो जाता है। तो ये चीज़ यहाँ पे है जो फिक्स हो चुकी है। तो इस तरीके से अगर आपको प्रॉब्लम दिखाई देता है तो रिबूट करके फिक्स कर सकते हो। ओवरऑल प्रॉपर जानकारी मैंने दे दी है, लेकिन अगर इसके बग की बात करें कि क्या कुछ प्रॉब्लम देखने को मिलता है, तो पहला प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगा इसका फेस अनलॉक, जो कि अभी फ़िलहाल भाई हमारा काम नहीं कर रहा है। तो उम्मीद करते हैं कि आगे आने वाले अपडेट में फिक्स हो जाएगा। सेकेंड प्रॉब्लम आपको देखने को मिलता है इसका बाय डिफ़ॉल्ट कैमरा, जो कि सम टाइम किसी किसी यूजर्स के लिए काम कर रहा है और किसी किसी के लिए काम नहीं कर रहा है। उसके लिए आपको है जो जी के में यूज करना पड़ेगा ताकि आप प्रॉपर बेनिफिट ले पाओ। सेकेंड आपको प्रॉब्लम देखने को मिलता है यानी अनदर, जो कि हमारा डबल टैप है। डबल टैप आपका डेड रहने वाला है, तो भाई double tap to wake up आपको है जो यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट होगा, जो कि मे बी आप इग्नोर कर सकते हो। अनदर, अगर आप म्यूजिक लिसन ज़्यादा करते हो तो तकलीफ होगी वो कि आपको यहाँ पे डॉल्बी का इफेक्ट देखने को नहीं मिलता। ये एक बग है जो कि सॉल्व नहीं हुआ है। साथ ही साथ अगर आप अपने फ़ोन को क्विक चार्जिंग करना ज़्यादा पसंद करते हो तो इस अपडेट में जो आपको चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है ना वो फुल्ली 33 वाट का नहीं रहता, तो यहाँ पे आपको हल्का स्लो चार्जिंग भी फील होने वाला है। तो ये कुछ 4-5 बग थे जिसे आपको जो फेस करना पड़ेगा इस OxygenOS को यूज करने के लिए। लेकिन रही बात कि भाई इसे इंस्टॉल कैसे करना है, तो चलिए उसके ऊपर भी एक नज़र डाल लेते हैं। और आपसे एक ही रिक्वेस्ट रहेगा भाई हर बार की तरह इस बार भी कि आज का अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना। और अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर हो तो प्लीज़ यार वीडियो को शेयर किया करो, क्योंकि भाई मेहनत मैं काफ़ी करता हूँ बट व्यूज बहुत कम आते हैं। क्योंकि यहाँ पे आप देखोगे मेरी फैमिली काफ़ी अच्छी खासी हो चुकी है 78K, बट उसके हिसाब से व्यूज नहीं आते, क्योंकि आप लोग देख लेते हो, निकल जाते हो, ना लाइक करते हो ना शेयर करते हो, तो प्लीज़ यार कर दिया करो। आपको अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करना है, उसके बाद वॉल्यूम अप और पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करके अपने फ़ोन का रिकवरी को ओपन करना है, जैसा कि मैंने यहाँ पे ओपन कर लिया है अभी फिलहाल। जैसे ही आपका रिकवरी ओपन होता है और अगर आप first time Oxygen OS install कर रहे हो तो रिकवरी का यूज करते हुए आप सबसे पहले स्टेबल यू के रोम को फ्लैश कर लेना, ये हाईली रिकमेंडेड है। तो मैंने पहले फ्लैश कर लिया था तो मैं दोबारा फ्लैश नहीं करने वाला, लेकिन फ्लैश करने के बाद फिर से आपको एक फ़ाइल इंस्टॉल करना है इस oxygen os को इंस्टॉल करने से पहले, जो कि एफ डब्ल्यू है, जिसके लास्ट में आपको ओ पी नाइन आर लिखा हुआ मिलता है। तो इसे सेलेक्ट करना है और स्वाइप कर देना है। आप चाहो तो ओ टी जी का यूज कर सकते हो या इंटरनल मेमोरी कार्ड का भी यूज कर सकते हो अगर आपका स्टोरेज इनक्रिप्ट नहीं है तो। इसके फ्लैशिंग में आपको थोड़े बहुत एरर भी देखने को मिलते हैं, तो उसे इग्नोर कर देना। समटाइम ये अगर फर्स्ट टाइम आप कर रहे हो तो एरर नहीं आएगा। मैं ऑलरेडी oxygen os के बाद दोबारा इसे फ्लैश कर रहा हूँ, इसकी वजह से थोड़े बहुत यहाँ पे एरर आपको दिखाई देंगे। तो इसे इग्नोर करते हुए आपको क्या करना है, अपने फ़ोन को जो स्विच ऑफ करके आपको दोबारा power button and volume down को लॉन्ग प्रेस करते हुए फास्ट बूट लोगो यानी फास्ट बूट मोड को ओपन करना है। जैसे ये ओपन हो जाता है, अब आपको अपने पीसी से अपने फ़ोन को कनेक्ट करना है डेटा केबल का यूज करते हुए, जो कि भाई मैंने यहाँ पे फ़िलहाल कर दिया है। कनेक्ट हो जाने के बाद आपको अपने पीसी पे आना है, जहाँ पे आपने फाइल को डाउनलोड करके रख रखा है, जैसे कि ये रहा OnePlus 9R। इसके पहले जो 6 प्रो का अपडेट आया था, जिसका वीडियो मैंने नहीं दिया है क्योंकि मैंने टेस्ट किया और कुछ इशू दिखाई दिया तो मैंने स्किप कर दिया। तो ऐसा नहीं कि वीडियो नहीं दे रहा तो टेस्ट नहीं कर रहा, मैं हर रोम टेस्ट करता हूँ और जिसकी डिमांड आपकी ज़्यादा रहती है ना उसके ऊपर मैं वीडियो लेके आ जाता हूँ और कुछ प्रॉब्लम आने के बाद मैं उसे स्किप भी कर देता हूँ। तो इसके बाद जो आपके पास जिप फाइल है उसे आपको अनजिप करना है, यानी एक्सट्रैक्ट करना है, जो कि मैंने यहाँ पे कर रखा है। कर लेने के बाद इसमें कुछ इस तरीके से फाइलें नज़र आएगी। अगर आप विंडोज़ ओएस यूज़ कर रहे हो अपने लैपी पे तो आपको विंडोज़ फाइल यूज करना है, अगर आपका लिनक्स है तो लिनक्स यूज करना है, और हमेशा फोर्स वाइप का ही यूज करना है ताकि आपका क्लीन फ्लैश हो सके और कम से कम प्रॉब्लम देखने को मिले पोर्ट के अंदर। अब इसके ऊपर आपको डबल टैप कर देना है। जैसे आप डबल टैप करोगे ना, इसका फ्लैशिंग है जो शुरू हो जाएगा और आपका फ़ोन इस फ्लैशिंग के टाइम पे कई बार री ओपन होगा फास्ट बूट लोगों के ऊपर। तो टेंशन नहीं लेना है, बस आपको वेट करना है 10 से 15 मिनट का। कभी कभी ये 20 मिनट भी लग सकता है या 5 मिनट के अंदर भी हो सकता है, तो डिपेंड करेगा आपके अलग अलग पीसी के ऊपर। तो बस आपको वेट करना है, जब तक आपका फ़ोन ऑन नहीं होता कोई भी छेड़छाड़ नहीं करनी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारा फ़ोन बूट कर गया है और वहाँ पे लिखा हुआ आ गया है press any key to exit, यानी फ्लैश हो गया सक्सेसफुली। बस यहाँ पे बूट होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, 2 से 3 मिनट का, उसके बाद आप सेटअप करके यूज कर पाओगे। तो उम्मीद करता हूँ कि भाई मैंने आपको पूरा डिटेल दे दिया है और इस इंस्टॉलेशन वीडियो को मैंने 5 टाइम रिकॉर्ड किया है क्योंकि थोड़ा सा दिमाग डिस्टर्ब चल रहा है, कभी ऑडियो रिकॉर्डिंग नहीं हो पा रहा है, कभी वीडियो रिकॉर्डिंग नहीं हो पा रहा है, कभी फाइल ट्रांसफर करते समय मैंने मेन फाइल को ही डिलीट कर दिया, यार पता नहीं क्या हो रहा है आज। लेकिन हाँ, जो कुछ भी था मैंने बता दिया, कोई डाउट वगैरह रह गया होगा तो आप कमेंट कर लेना, मैं आपको जो रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा। और भाई बग कुछ ज़्यादा है, लेकिन उम्मीद करते हैं कि आने वाले टाइम में वो भी फिक्स हो जाएंगे। तो वन प्लस का मज़ा फुल आप ले पाओगे इस Mi 11x device के ऊपर। अब डेटा केबल वगैरह की ज़रूरत नहीं है, सिंपल आप निकाल के वेट कर लो, बूट कर लो, यूज कर लो। और आपको कैसा लगा ये रोम यूज करने के बाद अपना यूजर एक्सपीरियंस शेयर जरूर करना इस डिवाइस से रिलेटेड। तो thanks for watching, bye bye.